श्री khatu shyam जी भारत देश के राजस्थान राज्य के सीकर जिले में एक प्रसिद्ध गांव है, जहां पर बाबा श्याम का विश्व विख्यात मंदिर है। ये मंदिर करीब 1000 साल पुराना है, जिसे 1720 में अभय सिंह जी द्वारा मंदिर का पुनर्निर्माण कराया गया था। इस मंदिर में भीम के पौत्र और घटोत्कच के तीनों पुत्रों में से ज्येष्ठ पुत्र बर्बरीक के सिर की पूजा होती, जबकि बर्बरीक के शरीर की पूजा हरियाणा के हिसार जिले के एक छोटे से गांव स्याहड़वा में होती है। बड़ी संख्या में भक्त आते रहते हैं। हिंदू धर्म के अनुसार khatu shyam जी ने द्वापर युग में श्री कृष्ण से वरदान प्राप्त किया था कि वे कलयुग में उनके नाम श्याम से पूजे जाएंगे। श्री कृष्ण बर्बरीक के महान बलिदान से काफी प्रसन्न हुए और वरदान दिया कि वे कलयुग में उनके नाम श्याम से पूजे जाएंगे। श्री कृष्ण बर्बरीक के महान बलिदान से काफी प्रसन्न हुए और वरदान दिया कि जैसे जैसे कलयुग का अवतरण होगा, तुम श्याम के नाम से पूजे जाओगे। तुम्हारे भक्तों का केवल तुम्हारे नाम का सच्चे दिल से उच्चारण मात्र से ही उद्धार होगा। यदि वे तुम्हारी सच्चे मन और प्रेम भाव से पूजा करेंगे तो उनकी सभी मनोकामना पूर्ण होगी और सभी कार्य सफल होंगे। श्री श्याम बाबा की अपूर्व कहानी मध्यकालीन महाभारत से आरंभ होती है। वे पहले बर्बरीक के नाम से जाने जाते थे। वे अति बलशाली गदाधारी भीम और माता अहिलावती के पौत्र हैं। बाल्यकाल से ही वे बहुत वीर और महान योद्धा थे। उन्होंने युद्ध कला अपनी मां तथा श्री कृष्ण से सीखी। महादेव की घोर तपस्या करके उन्हें प्रसन्न किया और तीन अमोघ बाण प्राप्त किए। इस प्रकार तीन बाणधारी के नाम से प्रसिद्ध नाम प्राप्त किया। दुर्गा ने प्रसन्न होकर उन्हें धनुष प्रदान किया, जो उन्हें तीनों लोकों में विजयी बनाने में समर्थ था। महाभारत का युद्ध कौरवों और पांडवों के मध्य अपरिहार्य हो गया था। यह समाचार बर्बरीक को प्राप्त हुए तो उनकी भी युद्ध में सम्मिलित होने की इच्छा जागृत हुई। जब वे अपनी मां से आशीर्वाद प्राप्त करने पहुंचे, तब मां को हारे हुए पक्ष का साथ देने का वचन दिया। वे अपने नीले रंग के घोड़े पर सवार होकर तीन बाण और धनुष के साथ कुरुक्षेत्र की रणभूमि की ओर चल पड़े। सर्वव्यापी श्री कृष्ण ने ब्राह्मण भेष धारण कर बर्बरीक का भेद जानने के लिए उन्हें रोका और उनकी बातों को सुनकर उनकी हंसी उड़ाई कि वह मात्र तीन बाण से युद्ध में सम्मिलित होने आए हैं। ऐसा सुनकर बर्बरीक ने उत्तर दिया कि मात्र एक बाण शत्रु सेना को परास्त करने के लिए पर्याप्त है और ऐसा करने के बाद बाण वापस तूनीर में ही आएगा। यदि तीनों बाणों को प्रयोग में लिया गया तो पूरे ब्रह्मांड का विनाश हो जाएगा। यह जानकर भगवान कृष्ण ने उन्हें चुनौती दी कि इस वृक्ष के सभी पत्तों को वेध कर दिखलाओ। वे दोनों पीपल के वृक्ष के नीचे खड़े थे। बर्बरीक ने चुनौती स्वीकार की और अपने तूनीर से एक बाण निकाला और ईश्वर को स्मरण कर बाण पेड़ के पत्तों की ओर चलाया। बाण ने क्षण भर में मैं पेड़ के सभी पत्तों को वेध दिया और श्री कृष्ण के पैर के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा, क्योंकि एक पत्ता उन्होंने अपने पैर के नीचे छुपा लिया था। वर्टिकल बार बर्बरीक ने कहा कि आप अपने पैर को हटा लीजिए, अन्यथा ये बाण आपके पैर को भी वेध देगा।
तत्पश्चात श्री कृष्ण ने बालक बर्बरीक से पूछा कि वह युद्ध में किस ओर से सम्मिलित होगा। बर्बरीक ने अपनी मां को दिए वचन को दोहराया और कहा, युद्ध में जो पक्ष निर्बल और हार रहा होगा उसी को अपना साथ देगा। श्री कृष्ण जानते थे कि युद्ध में हार तो कौरवों की निश्चित है और इस कारण अगर बर्बरीक ने उनका साथ दिया तो परिणाम गलत पक्ष में चला जाएगा। अत ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक से दान की अभिलाषा व्यक्त की। बर्बरीक ने उन्हें वचन दिया और दान मांगने को कहा। ब्राह्मण ने उनसे शीश का दान मांगा। वीर बर्बरीक क्षण भर के लिए अचंभित हुए, परंतु अपने वचन पर अड़िग रहे। वीर बर्बरीक बोले, एक साधारण ब्राह्मण इस तरह का दान नहीं मांग सकता है। अत ब्राह्मण से अपने वास्तविक रूप से अवगत कराने की प्रार्थना की। ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण अपने वास्तविक रूप में आ गए। श्री कृष्ण ने बर्बरीक को शीश दान मांगने का कारण समझाया कि युद्ध आरंभ होने से पूर्व युद्ध भूमि पूजन के लिए तीनों लोकों में सर्वश्रेष्ठ क्षत्रिय के शीश की आहुति देनी होती है, इसलिए ऐसा करने के लिए वे विवश थे। बर्बरीक ने उनसे प्रार्थना की कि वे अंत तक युद्ध देखना चाहते हैं। श्री कृष्ण ने उनकी यह प्रार्थना स्वीकार कर ली। श्री कृष्ण इस बलिदान से प्रसन्न होकर बर्बरीक को युद्ध में सर्वश्रेष्ठ वीर की उपाधि से अलंकृत किया। उनके शीश को युद्ध भूमि के समीप ही एक पहाड़ी पर सुशोभित किया गया, जहां से बर्बरीक संपूर्ण युद्ध का जायजा ले सकते थे। फाल्गुन माह की द्वादशी को उन्होंने अपने शीश का दान दिया था। इस प्रकार वे शीश के दानी कहलाए। महाभारत का युद्ध कौरवों और पांडवों के मध्य अपरिहार्य हो गया था। यह समाचार बर्बरीक को प्राप्त हुए तो उनकी भी युद्ध में सम्मिलित होने की इच्छा जागृत हुई। जब वे अपनी मां से आशीर्वाद प्राप्त करने पहुंचे, तब मां को हारे हुए पक्ष का साथ देने का वचन दिया। वे अपने नीले रंग के घोड़े पर सवार होकर तीन बाण और धनुष के साथ कुरुक्षेत्र की रणभूमि की ओर चल पड़े। सर्वव्यापी श्री कृष्ण ने ब्राह्मण भेष धारण कर बर्बरीक का भेद जानने के लिए उन्हें रोका और उनकी बातों को सुनकर उनकी हंसी उड़ाई कि वह मात्र तीन बाण से युद्ध में सम्मिलित होने आए हैं। ऐसा सुनकर बर्बरीक ने उत्तर दिया कि मात्र एक बाण शत्रु सेना को परास्त करने के लिए पर्याप्त है और ऐसा करने के बाद बाण वापस तूनीर में ही आएगा। यदि तीनों बाणों को प्रयोग में लिया गया तो पूरे ब्रह्मांड का विनाश हो जाएगा। यह जानकर भगवान कृष्ण ने उन्हें चुनौती दी कि इस वृक्ष के सभी पत्तों को वेध कर दिखलाओ। वे दोनों पीपल के वृक्ष के नीचे खड़े थे। बर्बरीक ने चुनौती स्वीकार की और अपने तूनीर से एक बाण निकाला और ईश्वर को स्मरण कर बाण पेड़ के पत्तों की ओर चलाया। बाण ने क्षण भर में मैं पेड़ के सभी पत्तों को वेध दिया और श्री कृष्ण के पैर के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा, क्योंकि एक पत्ता उन्होंने अपने पैर के नीचे छुपा लिया था। वर्टिकल बार बर्बरीक ने कहा कि आप अपने पैर को हटा लीजिए, अन्यथा ये बाण आपके पैर को भी वेध देगा।
तत्पश्चात श्री कृष्ण ने बालक बर्बरीक से पूछा कि वह युद्ध में किस ओर से सम्मिलित होगा। बर्बरीक ने अपनी मां को दिए वचन को दोहराया और कहा, युद्ध में जो पक्ष निर्बल और हार रहा होगा उसी को अपना साथ देगा। श्री कृष्ण जानते थे कि युद्ध में हार तो कौरवों की निश्चित है और इस कारण अगर बर्बरीक ने उनका साथ दिया तो परिणाम गलत पक्ष में चला जाएगा। अत ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक से दान की अभिलाषा व्यक्त की। बर्बरीक ने उन्हें वचन दिया और दान मांगने को कहा। ब्राह्मण ने उनसे शीश का दान मांगा। वीर बर्बरीक क्षण भर के लिए अचंभित हुए, परंतु अपने वचन पर अड़िग रहे। वीर बर्बरीक बोले, एक साधारण ब्राह्मण इस तरह का दान नहीं मांग सकता है। अत ब्राह्मण से अपने वास्तविक रूप से अवगत कराने की प्रार्थना की। ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण अपने वास्तविक रूप में आ गए। श्री कृष्ण ने बर्बरीक को शीश दान मांगने का कारण समझाया कि युद्ध आरंभ होने से पूर्व युद्ध भूमि पूजन के लिए तीनों लोकों में सर्वश्रेष्ठ क्षत्रिय के शीश की आहुति देनी होती है, इसलिए ऐसा करने के लिए वे विवश थे। बर्बरीक ने उनसे प्रार्थना की कि वे अंत तक युद्ध देखना चाहते हैं। श्री कृष्ण ने उनकी यह प्रार्थना स्वीकार कर ली। श्री कृष्ण इस बलिदान से प्रसन्न होकर बर्बरीक को युद्ध में सर्वश्रेष्ठ वीर की उपाधि से अलंकृत किया। उनके शीश को युद्ध भूमि के समीप ही एक पहाड़ी पर सुशोभित किया गया, जहां से बर्बरीक संपूर्ण युद्ध का जायजा ले सकते थे। फाल्गुन माह की द्वादशी को उन्होंने अपने शीश का दान दिया था। इस प्रकार वे शीश के दानी कहलाए। महाभारत युद्ध की समाप्ति पर पांडवों में ही आपसी विवाद होने लगा कि युद्ध में विजय का श्रेय किसको जाता है। श्री कृष्ण ने उनसे कहा, बर्बरीक का शीश संपूर्ण युद्ध का साक्षी है, अतएव उससे बेहतर निर्णायक भला कौन हो सकता है। सभी इस बात से सहमत हो गए और पहाड़ी की ओर चल पड़े। वहां पहुंचकर बर्बरीक के शीश ने उत्तर दिया कि श्री कृष्ण ही युद्ध में विजय प्राप्त कराने में सबसे महान पात्र हैं। उनकी शिक्षा, उपस्थिति, युद्ध नीति ही निर्णायक थी। उन्हें युद्ध भूमि में सिर्फ उनका सुदर्शन चक्र घूमता हुआ दिखाई दे रहा था, जो शत्रु सेना को काट रहा था। महाकाली कृष्ण के आदेश पर शत्रु सेना के रक्त से भरे प्यालों का सेवन कर रही थीं। श्री कृष्ण वीर बर्बरीक के महान बलिदान से काफी प्रसन्न हुए और वरदान दिया कि कलयुग में तुम श्याम नाम से जाने जाओगे, क्योंकि उस युग में हारे हुए का साथ देने वाला ही श्याम नाम धारण करने में समर्थ है। उनका शीश Khatu नगर, वर्तमान राजस्थान राज्य के सीकर जिला में दफनाया गया, इसलिए उन्हें खाटू श्याम बाबा कहा जाता है। एक गाय उस स्थान पर आकर रोज अपने स्तनों से दुग्ध की धारा स्वतः ही बहा रही थी। बाद में खुदाई के बाद वह शीश प्रकट हुआ, जिसे कुछ दिनों के लिए एक ब्राह्मण को सुपुर्द कर दिया गया। एक बार Khatu नगर के राजा को स्वप्न में मंदिर निर्माण के लिए और वह शीश मंदिर में सुशोभित करने के लिए प्रेरित किया गया। तदंतर उस स्थान पर मंदिर का निर्माण किया गया और कार्तिक माह की एकादशी को शीश मंदिर में सुशोभित किया गया, जिसके रूप में मनाया जाता है।
मूल मंदिर 1027 ई में रूप सिंह चौहान और उनकी पत्नी नर्मदा कंवर द्वारा बनाया गया था। मारवाड़ के शासक ठाकुर के दीवान अभय सिंह ने ठाकुर के निर्देश पर 1720 ई में मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। मंदिर इस समय अपने वर्तमान आकार ले लिया और मूर्ति गर्भगृह में प्रतिस्थापित किया गया था। मूर्ति दुर्लभ पत्थर से बना है। khatu shyam परिवारों की एक बड़ी संख्या के कुल देवता है। श्री khatu shyam जी का बाल्यकाल में नाम बर्बरीक था। उनकी माता, गुरुजन एवं रिश्तेदार उन्हें इसी नाम से जानते थे। श्याम नाम उन्हें कृष्ण ने दिया था। इनका यह नाम इनके घुंघराले बाल होने के कारण पड़ा। बाबा श्याम को श्याम बाबा, तीन बाणधारी, नीले घोड़े का सवार, लखदातार, हारे का सहारा, शीश का दानी, मोरवी नंदन, Khatu वाला श्याम, Khatu नरेश, श्याम धनी, कलयुग का अवतार, कलयुग के श्याम, दीनों का नाथ आदि नामों से भी पुकारा जाता है। khatu shyam के 11 पवित्र नाम संपादित करें। जय श्री श्याम, जय Khatu वाले श्याम जय हो, शीश के दानी जय हो, कलयुग देव की जय, Khatu नरेश जय, मोरवये जय हो, Khatu वाले नाथ की जय, मोरविनंदन श्याम लीले के अश्वार की जय, लखदातार की जय, हारे के सहारे की जय। कैसे बने बर्बरीक khatu shyam जी? इनकी कहानी मध्यकालीन महाभारत से शुरू होती है। khatu shyam जी पहले बर्बरीक के नाम से जाने जाते थे। वे अतिबलशाली भीम के पुत्र घटोत्कच और प्रागज्योतिषपुर, वर्तमान आसाम के राजा दैत्यराज मूर की पुत्री कामकटंककटा मोरवी के पुत्र थे। khatu shyam जी बाल अवस्था से बहुत बलशाली और वीर थे। उन्होंने युद्ध कला अपनी माता मोरवी तथा भगवान कृष्ण से सीखी। उन्होंने भगवान शिव की आराधना करके उनसे तीन बाण प्राप्त किए थे। इस तरह उन्हें तीन बाणधारी के नाम से जाना जाने लगा और दुर्गा ने प्रसन्न होकर उन्हें धनुष प्रदान किए जो उन्हें तीनों लोकों में विजय दिला सकता था। जब महाभारत का युद्ध कौरवों और पांडवों के बीच चल रहा था, वर्टिकल बार, जब यह बात बर्बरीक को पता चली तो उनकी भी इच्छा युद्ध करने की हुए। वे अपनी माता के पास गए और बोले, मुझे भी महाभारत का युद्ध करना है। तो उनकी माता बोली, पुत्र तुम किसकी तरफ से युद्ध करोगे? तब उन्होंने बोला, मैं हारे हुए की तरफ से युद्ध करूंगा। जब वह युद्ध करने जा रहे थे, उन्हें रास्ते में उन्हें श्री कृष्ण मिले और उनका उपहास करते हुए बोले कि हे बालक, ये क्रीड़ा भूमि नहीं युद्ध भूमि है। तीन बाणों में युद्ध तो क्या सैनिक भी नहीं मरेंगे। बर्बरीक बोले कि हे ब्राह्मण देव, ये बाण कोई साधारण बाण नहीं है। मेरे आराध्य भगवान शिव ने मुझे ये तीन अचूक बाण दिए हैं। इनसे मैं युद्ध को एक पल में समाप्त कर दूंगा।
ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण ने बर्बरीक की परीक्षा ली और उन्होंने एक पीपल के पेड़ के पत्तों में छेद करने को कहा। बर्बरीक ने एक ही बाण से संपूर्ण वृक्ष के पत्तों को बिंध दिया, जिससे श्री कृष्ण ने उनसे उनका शीश दान में मांगा। बर्बरीक समझ गए कि ये कोई साधारण ब्राह्मण नहीं है। उसके बाद बर्बरीक ने ब्राह्मण को अपने वास्तविक रूप में आने को कहा। अपने गुरु श्री कृष्ण को सामने देखकर बर्बरीक ने उनसे पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया गुरुदेव? तत्पश्चात श्री कृष्ण बोले कि हे बर्बरीक, आज मुझे तुमसे गुरु दक्षिणा चाहिए थी, इसलिए मैंने ये सब किया। बर्बरीक ने कहा कि हे गुरुदेव, मेरा शीश तो आप ले लीजिए, किंतु मैं संपूर्ण महाभारत का युद्ध देखना चाहता हूं। श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक के शीश को अमृत से सींचा और राहु के सिर के समान अजर अमर बना दिया। बर्बरीक के शीश को एक ऊंची पहाड़ी की चोटी पर रखा गया, जहां से उन्हें संपूर्ण युद्ध दिखाई दिया। युद्ध समाप्त होने के बाद पांडवों को अपनी विजय का गर्व हो गया। उनके घमंड को तोड़ने के लिए श्री कृष्ण ने बर्बरीक से पूछा तो बर्बरीक के शीश ने कहा कि गुरुदेव श्री कृष्ण के सुदर्शन चक्र ने ही संपूर्ण युद्ध में पापियों का अंत किया है। उसके बाद श्री कृष्ण ने बर्बरीक को कुछ मांगने को कहा तो बर्बरीक ने श्री कृष्ण से उनका सांवला रंग मांगा। बर्बरीक के इस निस्वार्थ बलिदान को देखकर श्री कृष्ण बोले कि मेरा सांवला रंग तुम्हारा हुआ बर्बरीक, साथ ही मेरी सभी सोलह कलाएं तुम्हारे शीश में समाहित होंगी। तुम्हारी पूजा मेरे श्याम नाम से की जाएगी और तुम मेरे ही प्रतिरूप बनकर पूजे जाओगे। जो भक्त तुम्हारे दरबार में आएगा, दुनिया में कोई ताकत उसे दोबारा हरा नहीं सकेगी और उनकी मनोकामनाएं भी पूरी होंगी। श्री मोरवी नंदन खाटू श्याम ऋषि वेद व्यास द्वारा रचित स्कंद पुराण के अनुसार महाबली भीम एवं हिडिंबा के पुत्र वीर घटोत्कच के शास्त्रार्थ की प्रतियोगिता जीतने पर इनका विवाह प्रागज्योतिषपुर, वर्तमान आसाम के राजा दैत्यराज मूर की पुत्री कामकटंककटा से हुआ। कामकटंककटा को मोरवी नाम से भी जाना जाता है। घटोत्कच व माता मोरवी को तीन पुत्र रत्नों की प्राप्ति हुई। सबसे बड़े पुत्र के बाल बब्बर शेर की तरह होने के उसका नाम बर्बरीक रखा गया। ये वही वीर बर्बरीक हैं जिन्हें आज लोग Khatu के श्री श्याम, कलयुग के देव, श्याम सरकार, तीन बाणधारी, शीश के दानी, Khatu नरेश व अन्य अनगिनत नामों से जाने जाते हैं। अन्य दो पुत्रों के नाम अंजन पर्व और मेघवर्ण रखा गया। घटोत्कच के ज्येष्ठ पुत्र बर्बरीक महादेव शिव शंकर के अनन्य भक्त हुए। पांडव कुलभूषण मोरवी नंदन खाटू श्याम दादा का नाम, महाबली भीमसेन दादी का नाम, हिडिंबा पिता का नाम, महाबली घटोत्कच माता का नाम, कामकटंककटा, मोरवी, अस्त्र, तीन अमोघ बाण, धनुष वाहन, नीला घोड़ा पाठ्य, स्कंद पुराण, कौमारिका खंड, भाई, अंजन पर्व और मेघवर्ण, दोनों छोटे भाई बर्बरीक के जन्म के पश्चात महाबली घटोत्कच इन्हें भगवान श्री कृष्ण के पास द्वारका ले गए और उन्हें देखते ही श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक से कहा, हे पुत्र मोरवे, जिस प्रकार मुझे घटोत्कच प्यारा है, उसी प्रकार तुम भी मुझे प्यारे हो।
जय श्री श्याम बोलो, Khatu नरेश की जय। वीर बर्बरीक ने श्री कृष्ण से पूछा, हे गुरुदेव, इस जीवन का सर्वोत्तम उपयोग क्या है? वीर बर्बरीक के इस निश्चल प्रश्न को सुनते ही श्री कृष्ण ने कहा, हे पुत्र, इस जीवन का सर्वोत्तम उपयोग परोपकार व निर्बल का साथी बनकर सदैव धर्म का साथ देने से है, जिसके लिए तुम्हें बल एवं शक्तियां अर्जित करनी पड़ेगी। अतएव तुम महीसागर क्षेत्र, गुप्त क्षेत्र में नवदुर्गा की आराधना कर शक्तियां अर्जन करो। श्री कृष्ण के कहने पर बालक बर्बरीक ने भगवान को प्रणाम किया। श्री कृष्ण ने उनके सरल हृदय को देखकर वीर बर्बरीक को सुहृदय नाम से अलंकृत किया। तत्पश्चात बर्बरीक ने समस्त अस्त्र शस्त्र विद्या हासिल कर महीसागर क्षेत्र में तीन वर्ष तक नवदुर्गा की आराधना की एवं असीमित शक्तियां प्रदान की और एक दिव्य धनुष भी प्रदान किया। उसके बाद बर्बरीक ने अपने गुरु श्री कृष्ण की प्रेरणा से भगवान शंकर की तपस्या की। बर्बरीक की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें तीन बाण प्रदान किए, जिससे तीनों लोकों पर विजय प्राप्त की जा सकती थी। यहां उन्हें चंडील नाम मिला। महादेव ने वीर बर्बरीक को उसी क्षेत्र में अपने परम भक्त विजय नामक एक ब्राह्मण की सिद्धि को संपूर्ण करवाने का निर्देश देकर अंतर्ध्यान हो गए। जब विजय ब्राह्मण का आगमन हुआ तो वीर बर्बरीक ने पिंगल, रेपलेंद्र, दुहद्रुहा तथा नौ कोटि मांसभक्षी पलासी राक्षसों के जंगल रूपी समूह को अग्नि की भांति भस्म करके उनका यज्ञ संपूर्ण कराया। उस ब्राह्मण का यज्ञ संपूर्ण करवाने पर देवी देवता वीर बर्बरीक से अति प्रसन्न हुए और प्रकट होकर यज्ञ की भस्म रूपी शक्तियां प्रदान की। एक बार की बात है, बर्बरीक ने पृथ्वी और पाताल के बीच रास्ते में नाग कन्याओं का वर्ण प्रस्ताव यह कहकर ठुकरा दिया कि उन्होंने आजीवन ब्रह्मचारी रहने का प्रण लिया है। महाभारत युद्ध प्रारंभ होने पर वीर बर्बरीक ने अपनी माता मोरवी के सम्मुख युद्ध में भाग लेने की इच्छा प्रकट की। तब माता ने इन्हें युद्ध में भाग लेने की आज्ञा इस वचन के साथ दी कि तुम युद्ध में हारने वाले पक्ष का साथ निभाओगे। जब वीर बर्बरीक युद्ध में भाग लेने चले, तब भगवान श्री कृष्ण ने महाभारत युद्ध के पहले ही इनको पूर्व जन्म यक्षराज सूर्यवर्चा के ब्रह्मा जी द्वारा प्राप्त अल्प श्राप के कारण एवं यह सोचकर कि यदि वीर बर्बरीक युद्ध में भाग लेंगे तो कौरवों की समाप्ति केवल 18 दिनों में महाभारत युद्ध में नहीं हो सकती और पांडवों की हार निश्चित हो जाएगी। ऐसा सोचकर श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक का शिरोच्छेदन कर महाभारत युद्ध से वंचित कर दिया। उनके ऐसा करते ही रणभूमि में शोक की लहर दौड़ गई। तत्क्षण रणभूमि में चौदह देवियां प्रकट हो गईं। देवियों ने वीर बर्बरीक के पूर्व जन्म यक्षराज सूर्यवर्चा को ब्रह्मा जी द्वारा प्राप्त श्राप का रहस्योद्घाटन सभी उपस्थित योद्धाओं के समक्ष निम्न प्रकार किया। देवियों ने कहा, द्वापरयुग के आरंभ होने से पूर्व मूर दैत्य के अत्याचारों से व्यथित होकर पृथ्वी अपने गौस्वरूप में देव सभा में उपस्थित होकर बोली, हे देवगण, मैं सभी प्रकार का संताप सहन करने में सक्षम हूं। पहाड़, नदी, नाले एवं समस्त मानव जाति का भार मैं सहर्ष सहन करती हुई अपनी दैनिक क्रियाओं का संचालन भली भांति करती रहती हूं, पर मूर दैत्य के अत्याचारों से अति दुखी हूं। आप लोग इस दुराचारी से मेरी रक्षा कीजिए, मैं आपके शरण में आई हूं। गौस्वरूपा धरा की करुण पुकार सुनकर सारी देव सभा में एकदम सन्नाटा सा छा गया। थोड़ी देर के मौन के पश्चात ब्रह्मा जी ने कहा, अब तो इससे छुटकारा पाने का एकमात्र उपाय यही है कि हम सभी को भगवान विष्णु की शरण में चलना चाहिए और पृथ्वी के इस संकट निवारण हेतु उनसे प्रार्थना करनी चाहिए। तभी देवसभा में विराजमान यक्षराज सूर्यवर्चा ने अपनी ओजस्वी वाणी में कहा, हे देवगण, मूर दैत्य इतना प्रतापी नहीं जिसका संहार केवल विष्णु जी ही कर सकें। हर एक बात के लिए हमें उन्हें कष्ट नहीं देना चाहिए। आप लोग यदि मुझे आज्ञा दें तो मैं ही उसका वध कर सकता हूं। इतना सुनते ही ब्रह्मा जी बोले, नादान, मैं तेरा पराक्रम जानता हूं। तुम्हारे अहंकार ने इस देव सभा को चुनौती दी है। इसका दंड तुम्हें अवश्य मिलेगा। अपने आप को विष्णु जी से श्रेष्ठ समझने वाले अज्ञानी, तुम इस देव सभा से अभी पृथ्वी पर जा गिरोगे। तुम्हारा जन्म राक्षस योनि में होगा और जब द्वापर युग के अंतिम चरण में पृथ्वी पर एक भीषण धर्मयुद्ध होगा, तभी तुम्हारा शिरोच्छेदन स्वयं भगवान विष्णु द्वारा होगा और तुम सदा के लिए राक्षस बने रहोगे। ब्रह्मा जी के इस अभिशाप के साथ ही यक्षराज सूर्यवर्चा का मिथ्या गर्व भी चूर चूर हो गया। वह तत्काल ब्रह्मा जी के चरणों में गिर पड़ा और विनम्र भाव से बोला, भगवान, भूलवश निकले इन शब्दों के लिए मुझे क्षमा कर दीजिए। मैं आपके शरणागत हूं। त्राहिमाम त्राहिमाम, रक्षा कीजिए प्रभु। यह सुनकर ब्रह्मा जी में करुण भाव उमड़ पड़े। वह बोले, वत्स, तूने अभिमानवश देवसभा का अपमान किया है, इसलिए मैं इस अभिशाप को वापस नहीं ले सकता हूं। हां, इसमें संशोधन अवश्य कर सकता हूं कि स्वयं भगवान श्री कृष्ण तुम्हारा शिरोच्छेदन अपने सुदर्शन चक्र से करेंगे। देवियों द्वारा तुम्हारे शीश का अभिसिंचन होगा। फलतः तुम्हें कलयुग में देवताओं के समान पूजनीय होने का वरदान स्वयं भगवान श्री कृष्ण भगवान से प्राप्त होगा। तत्पश्चात भगवान श्री हरि ने भी इस प्रकार यक्षराज सूर्यवर्चा से कहा, तत्सतथेति तम प्राह केशवो देव संसदि शिरस्ते पूजयिष्यन्ति देव्याः पूज्यो भविष्यसि। स्कंद पुराण कौखा सैता से पैठ। भावार्थ, उस समय देवताओं की सभा में श्री हरि ने कहा, हे वीर, ठीक है, तुम्हारे शीश की पूजा होगी और तुम देव रूप में पूजित होकर प्रसिद्ध पाओगे।
वहां उपस्थित सभी लोगों को इतना वृत्तांत सुनाकर देवी चंडिका ने पुनः कहा, शीश के दानी क्यों कहा जाता है श्याम बाबा को? जब श्री कृष्ण ने उनसे उनके शीश की मांग की तो उन्होंने अपना शीश बिना किसी झिझक के उनको अर्पित कर दिया और भक्त उन्हें शीश के दानी के नाम से पुकारने लगे। श्री कृष्ण पांडवों को युद्ध में विजयी बनाना चाहते थे। बर्बरीक पहले ही अपनी मां को हारे हुए का साथ देने का वचन दे चुके थे और युद्ध के पहले एक वीर पुरुष के सिर की भेंट युद्ध भूमि पूजन के लिए करनी थी, इसलिए श्री कृष्ण ने उनसे शीश का दान मांगा। लखदातार किस लिए श्याम बाबा को कहा जाता है? भक्तों की मान्यता रही है कि बाबा से अगर कोई वस्तु मांगी जाती है तो बाबा लाखों बार देते हैं, इसीलिए उन्हें लखदातार के नाम से भी जाना जाता है। हारे का सहारा श्याम बाबा को क्यों कहा जाता है? जैसा कि इस आलेख में बताया गया है, बाबा ने हारने वाले पक्ष का साथ देने का प्रण लिया था, इसीलिए बाबा को हारे का सहारा भी कहा जाता है। हारे हुए की तरफ से युद्ध करने की प्रतिज्ञा व दादी मां हिडिंबा से मिले आदेश के कारण ही, भगवान श्री कृष्ण की मन में उठी समस्या के कारण ही बर्बरीक व बाबा के शीश को भगवान वासुदेव द्वारा मांगा गया, क्योंकि एक तो कुरुसेना अठारह दिनों से पहले खत्म नहीं हो सकती थी, तथा अन्य तथ्य यह था कि महाबली बर्बरीक हारे हुए कमजोर की तरफ से युद्ध करते, इसलिए अंत में महाबली बर्बरीक के अलावा कोई नहीं बचता, क्योंकि जिस तरफ से वह युद्ध करते तो सामने वाला कमजोर हो जाता, फिर अपनी प्रतिज्ञा अनुसार उन्हें हारे हुए की तरफ से युद्ध करना होता। अतः अंत में केवल महाबली बर्बरीक ही जीवित रहते। मोरछड़ी धारक नाम क्यों है श्याम बाबा का? बाबा हमेशा मयूर के पंखों की बनी हुई छड़ी रखते हैं, इसलिए इन्हें मोरछड़ी वाला भी कहते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो जय श्री श्याम जरूर कमेंट में लिखेगा। जय श्री श्याम। राजस्थान के सीकर में मौजूद खाटू श्याम जी के मंदिर में हर साल लाखों की संख्या में भक्तगण दर्शन करने के लिए जाते हैं। कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी को हर साल खाटू श्याम जी का जन्मदिवस मनाया जाता है। इस मौके पर काफी लोग भक्त बाबा के चरणों में हाजिरी लगाने जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि श्री खाटू श्याम जी की दर्शन मात्र से ही भक्तों के सभी दुख दूर हो जाते हैं तथा भक्तों की सभी प्रकार की मनोकामना पूर्ण होती है। अगर आप घर बैठे ही खाटू श्याम जी से संबंधित कुछ उपाय करते हैं तो आपका जीवन भी सुखमय बन जाता है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से खाटू श्याम जी के उपाय बताने वाले हैं। खाटू श्याम जी का एक बहुत ही कारगर और प्रभावशाली उपाय हमने नीचे बताया है, जिसे करने से मनुष्य की सभी प्रकार की समस्या का निवारण होता है। खाटू श्याम जी का उपाय करने के लिए सबसे पहले उनकी प्रतिमा को किसी भी साफ जगह पर साफ वस्त्र पर स्थापित कर ले। इसके पश्चात पुष्प, धूप दीप, अगरबत्ती, प्रसाद, भोग, पंचामृत आदि को तैयार कर कर रख ले। अब खाटू श्याम जी की प्रतिमा को पंचामृत से स्नान करवाए। इसके पश्चात शुद्ध जल से फिर से स्नान करवाने के बाद मुलायम कपड़े से प्रतिमा को साफ कर ले।
इसके पश्चात पुष्प आदि चढ़ाने के बाद घी का दीपक जलाए और अगरबत्ती करे। इसके बाद khatu shyam जी की प्रतिमा के समक्ष कच्चा दूध चढ़ाए और सात्विक प्रसाद जैसे कि पेंडा, हलवा, लड्डू आदि का भोग लगाए। इतना करने के बाद khatu shyam जी से क्षमा याचना करे तथा अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करे। khatu shyam जी को चढ़ाया हुआ प्रसाद स्वयं ग्रहण करे और दूसरों में भी बांट दे। यह उपाय आपको रोजाना नियमित रूप से सुबह के समय स्नान आदि करने के बाद करना है। यह उपाय करने से khatu shyam जी के आशीर्वाद की आपको प्राप्ति होगी। khatu shyam जी की ज्योत उनके 11 नाम का जयकारा लगाकर की जाती है। उनके 11 नाम हमने नीचे बताए हैं। जय Khatu वाले श्याम, जय श्री श्याम जय हो, कलयुग देव की जय हो, शीश के दानी जय Khatu नरेश जय हो, Khatu वाले नाथ की जय, मोरवे लीले के अश्वार की जय जय, मोर विनंदन श्याम हारे के सहारे की जय, लखदातार की जय। श्री खाटू श्याम बाबा जी का जन्मोत्सव हर साल कार्तिक महीने में शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को मनाया जाता है। इस अवसर पर राजस्थान में सीकर स्थित श्याम बाबा मंदिर में लाखों संख्या में भक्तों की भीड़ उमड़ती है। बाबा खाटू श्याम के मंदिर को फूलों और रोशनी से सजाया जाता है। दूर दूर से भक्त बाबा के दर्शन करने आते हैं और खोए से बनी मिठाइयों का प्रसाद चढ़ाते हैं। पूरे देश भर में फैले हुए श्याम बाबा के 200 से अधिक मंदिरों में भी बड़ी धूमधाम से बाबा का जन्मोत्सव मनाया जाता है। खाटू श्याम की पूजा विधि वर्टिकल बार। वैसे तो बाबा श्याम के लिए भक्तों का प्रेम, आस्था और अटूट विश्वास ही सबसे बड़ी पूजा है, लेकिन जो लोग विधिपूर्वक बाबा श्याम की पूजा करना चाहते हैं उनके लिए पूजा विधि है। श्याम बाबा की पूजा करने का तरीका बहुत आसान है। इसमें कोई विशेष सामग्री नहीं लगती। सबसे पहले बाबा खाटू श्याम का एक चित्र या मूर्ति बाजार से खरीद लाएं। इसे किसी साफ सुथरी जगह या पूजा स्थान पर विराजें। अगरबत्ती, धूप, घी का दीपक, फूल, पुष्पमाला, कच्चा दूध, भोग सामग्री, प्रसाद, ये सब सामान तैयार रख लें। अब श्याम बाबा की फोटो या मूर्ति को पंचामृत या दूध दही से स्नान करवाएं। इसके बाद साफ पानी से बाबा को पुनः स्नान करवाएं। किसी साफ सुथरे मुलायम कपड़े से जल पोंछकर साफ कर दें। अब श्याम बाबा को पुष्पमाला, फूल चढ़ाएं, घी का दीपक जला दें। फिर बाबा श्याम को धूप अगरबत्ती दिखाएं। अब श्याम बाबा को पहले कच्चा दूध और इसके पश्चात भोग प्रसाद सामग्री चढ़ाएं। भोग लगाने के बाद बाबा श्याम की आरती गाते हुए वंदना करें। पूजा के अंत में पूजन विधि में अनजाने में हुई किसी भी गलती के लिए क्षमा प्रार्थना करते हुए बाबा श्याम की कृपा पाने के लिए विनती करें। इसके बाद भोग सामग्री से गाय माता के लिए हिस्सा निकालकर खिला दें। अब प्रेम पूर्वक बाबा का स्मरण करते हुए प्रसाद ग्रहण करें। खाटू श्याम जी को क्या प्रसाद चढ़ाएं? श्री खाटू श्याम बाबा को चढ़ाए जाने वाला सबसे मुख्य प्रसाद कच्चा दूध है।
यह बाबा को चढ़ाए जाने वाला पहला प्रसाद था, अतः यह बाबा को सबसे प्रिय है। इसलिए प्रयास करें कि कच्चे दूध का प्रसाद बाबा श्याम को अवश्य चढ़ाएं। खीर और चूरमा का भोग बाबा को प्रिय है। दुकान से खरीदे खीर चूरमा के स्थान पर घर का बना खीर चूरमा अच्छा रहेगा। खोए या मावे की बनी मिठाइयां, पेड़े, मिल्क केक आदि बाबा श्याम को सबसे अधिक चढ़ाए जाना वाला प्रसाद है। अधिकांश भक्त खाटू श्याम बाबा मंदिर में खोए के पेड़े ही चढ़ाते हैं। बाबा श्याम को पंचमेवा, काजू, बादाम, छुहारा, किशमिश, मिश्री का भी भोग लगाया जाता है। यह खराब भी नहीं होता और लंबे समय तक चल जाता है। श्याम बाबा का जयकारा लगाते हुए श्याम बाबा को अपना मनोकामना बताए, फिर जय श्री श्याम बोलते रहे। जय श्री श्याम वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर करें और कमेंट में जय श्री श्याम जरूर करें। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, राजस्थान के सीकर जिले में खाटू श्याम बाबा का मंदिर बना है, जहां पर हर साल कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मेला लगता है और इस दिन इनका जन्मदिन भी मनाया जाता है। इसीलिए खाटू श्याम बाबा की कृपा प्राप्त करने के लिए आप शुक्ल पक्ष की एकादशी वाले दिन खाटू श्याम बाबा का विधिपूर्वक व्रत रखकर इनकी कृपा प्राप्त कर सकते हैं। इसीलिए आज हम यहाँ पर खाटू श्याम बाबा का एकादशी व्रत कैसे रखना चाहिए, इसके विषय में क्रम वाइज से संपूर्ण जानकारी प्रदान करेंगे। शुक्ल पक्ष को एकादशी का व्रत करने की विधि। शुक्ल पक्ष की तिथि में एकादशी वाले दिन सूर्य उदय से पहले उठकर घर की अच्छे से साफ सफाई करें और खुद स्नान आदि से निवृत्त होकर पीले वस्त्र धारण कर ले। उसके पश्चात एक स्वच्छ स्थान पर खाटू श्याम बाबा की फोटो या मूर्ति स्थापना के लिए सफेद चादर बिछा दें। उसके पश्चात खाटू श्याम बाबा की मूर्ति को पंचामृत से अभिषेक करें। उसके पश्चात स्वच्छ गंगा जल से नहलाने के बाद किसी साफ वस्त्र से उनकी मूर्ति को साफ करके उन्हें वस्त्र धारण करके बनाई गई चौकी पर स्थापित करें। मूर्ति स्थापना के बाद आप इनके सामने फल, फूल, अक्षत, लड्डू, पेड़ा, बर्फी आदि अर्पित करें। उसके बाद शुद्ध देसी गाय के घी से दीपक जलाकर इनके सामने रखें। फिर धूप बत्ती और कपूर जलाकर खाटू श्याम बाबा की संपूर्ण आरती करें। आरती करने के पश्चात इस व्रत को करने का संकल्प लेकर खाटू श्याम बाबा से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, हमारे अंदर इतनी सकारात्मक शक्तियां प्रदान करो कि मैं अपने व्रत को नियम पूर्वक अच्छे से सफल कर सकूं। व्रत का संकल्प लेने के पश्चात आप इस मंत्र का बाबा की प्रतिमा के सामने बैठकर 180 बार जाप करें। जाप मंत्र AUM नमो भगवते वासुदेवाय। मंत्र का जितना संभव हो जप करें। मंत्र जाप की प्रक्रिया पूरी होने के पश्चात खाटू श्याम बाबा की कथा सुनें। इस कथा को आप किसी किताब में पढ़ सकते हैं या फिर घर में पंडित को बुलाकर सुन सकते हैं।
कथा को सुनने के पश्चात आप सारा दिन व्रत रखें। इस दिन आप भोजन ना करें और शाम को सोने से पहले खाटू श्याम बाबा के मंदिर में घी का दीपक जलाएं और भोग के रूप में हलवा, बर्फी, पेड़ा, दूध आपसे जो हो सके आप वह भोग लगाएं और खाटू श्याम बाबा से अपने समस्त कष्ट बताएं। फिर जमीन पर या फिर लकड़ी के तखत पर सो जाएं। इस तरह से एकादशी व्रत करने से खाटू श्याम बाबा अपने भक्तों की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं और उसके समस्त कष्टों को अपने जीवन में उतार लेते हैं। बोलो जय श्री श्याम।